Hello dear students, welcome to smart knowledge. प्यारे बच्चों, आप सभी रिजल्ट का बेसब्री से वेट कर रहे हो और पूरी दिल्ली के बच्चे अपना रिजल्ट का बेसब्री से वेट कर रहे हैं कि जैसे ही लिंक ओपन होगा तो आप अपना रिजल्ट चेक करेंगे, ठीक है। तो जब सारी दिल्ली के बच्चे अपना रिजल्ट चेक करेंगे तो ऑब्वियसली क्या होगा, सर्वर डाउन हो सकता है, तो आपको एक बार की जगह दो बार, तीन बार, चार बार भी अपनी डिटेल डाल के देखनी पड़ सकती है, तो पेशेंस रखिएगा। अब हमारे पास एक डाउट है जिसको हम यहाँ पर रीड कर रहे हैं कि मैम प्लीज़ मेरा डाउट क्लियर करो, मेरे पास छः सब्जेक्ट हैं, history, geography, pol science and Hindi, English, physical education जो कि एडिशनल है, यानी टोटल सब्जेक्ट कितने हो गए बच्चों, छः सब्जेक्ट हो गए। मैंने कल भी एक वीडियो बनाई थी और उसमें आपको समझाया था कि हमारे पास जो एडिशनल सब्जेक्ट होता है इसको हम परसेंटेज में काउंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो आपको जो परसेंटेज काउंट करनी है वो आपको एडिशनल सब्जेक्ट छोड़ के पाँच मेन सब्जेक्ट की परसेंटेज काउंट करनी है, यानी हिस्ट्री में आपके जो भी मार्क्स आए होंगे, ज्योग्राफी में जो भी आए हैं, पोल साइंस में, हिंदी में और इंग्लिश में, पाँच सब्जेक्ट के नंबर आप जोड़ लीजिए, ठीक है। मान लीजिए आपके जितने भी नंबर आए हैं फोर थर्टी अगर आपके आए हैं तो इसको आप क्या करेंगे, फाइव हंड्रेड और मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड परसेंटेज निकल जाएगी। तो डायरेक्ट आप क्या कर सकते हैं, जितने भी आपके मार्क्स हैं उसको आप फाइव से डिवाइड कर दीजिए तो आपकी, आपको क्या मिल जाएगा, आपको अपने मार्क्स की परसेंटेज मिल जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों आप परसेंटेज निकाल सकते हो। तो आई होप आपके लिए ये वीडियो बेनिफिशियल रहेगी कि सब बच्चों को पता चल गया कि कितने सब्जेक्ट में से निकालनी है, पाँच में से निकालनी है एडिशनल सब्जेक्ट को छोड़कर, ठीक है। फिर भी कोई क्वेरी हो तो बच्चों आप पूछ सकते हो और आपकी परसेंटेज कितनी आई कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.